Good morning from the Tirupati Balaji. तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप room book कर सकते हो ऑफलाइन और ऑनलाइन।
पहले मैं बात करता हूँ ऑफलाइन प्रोसेस की। ऑफलाइन प्रोसेस में ये है कि आपको तिरुपति बालाजी मंदिर आना है। तिरुपति बालाजी मंदिर आने के बाद आपको CRO search करना है या फिर CRO office किसी से पूछेगा तो आपको बता दें, क्योंकि यहाँ पर CRO office बहुत फेमस है। सारा काम बुक अलॉटमेंट वगैरह हो गया, ये सब यहीं प्रोवाइड करते हैं CRO office में। तो CRO office में आपको लंबी लाइन लगानी पड़ती है और आपके पास प्रूफ होना चाहिए या फिर Aadhaar card, PAN card, voter ID card, तीनों में से किसी भी प्रकार का आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। जितने मेंबर है, अगर 5 मेंबर हैं तो पांचों मेंबर के पास आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, 4 मेंबर है तो चारों मेंबर के पास आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। तो अगर लाइन लगाना है तो याद रखिए कि अगर आप मॉर्निंग से अगर 4 से 5 बजे ही आप लाइन लगाते हैं रूम के लिए तो आपको मतलब 99% चांसेस होता है कि आपको रूम मिल ही जाता है, वरना ऐसे केस बहुत होते हैं कि रूम भी नहीं मिलता है। तो रूम नहीं मिलता है तो इसके लिए भी कोई परेशान होने की बात नहीं है। यहाँ पर एक लॉकर रूम प्रोवाइड किया गया है कि आप लॉकर रूम में आप अपना सामान रख सकते हैं और वहीं पर आप सो सकते हैं। फिर आप दूसरे दिन के लिए ऑफलाइन के लिए फिर से वो अप्लाई कर सकते हैं रूम, अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हैं तो। था ऑफलाइन का। तो ऑफलाइन में एक प्रॉब्लम होता है कि आपको यहाँ पर रूम मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा है कि 60 से 75% जो है वो रूम आपको मिल ही जाएगा अगर आप मॉर्निंग में लाइन में लगते हैं तो मॉर्निंग से ही। अब मैं बात करता हूँ ऑनलाइन प्रोसेस की। तो सबसे पहले आपको तिरुपति बालाजी के ऑफिस से लिंक पर जाना पड़ेगा। लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, आप वहाँ भी क्लिक करके जा सकते हैं आप। तो लिंक पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपको रजिस्ट्रेशन करने का यहाँ पर ऑप्शन आएगा। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आप न्यू मेंबर हैं तो, अगर ओल्ड मेंबर है तो आपके पास ईमेल आईडी और जो आपने पासवर्ड बनाया होगा वो आपके पास अवेलेबल होगा पहले से। अगर आप न्यू मेंबर हैं तो साइन अप कीजिए। यहाँ पर अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना फ़ोन नंबर, फिर आपको यहाँ पर अपना एड्रेस, जो आपके आधार कार्ड पर जो एड्रेस है वही एड्रेस आपको यहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा। आपका city, country, state, pin code और एक आईडी प्रूफ, अगर आधार कार्ड, पैन कार्ड है और उसका आईडी कार्ड का नंबर और यूज़र नंबर आपका मेल आईडी ही रहेगा। याद रखिएगा मेल आईडी आपका यूज़र नंबर रहेगा। यहाँ पर आपको क्रिएट करना है पासवर्ड जो मिनिमम से मिनिमम 8 डिजिट का होना चाहिए या 8 अंकों का होना चाहिए आपका। तो यहाँ पर कैप्चा फिल करने के बाद आपको फिर क्या है, कंटिन्यू पर करना है। तो कंटिन्यू करने के बाद आपके फ़ोन नंबर पर जो आपने रजिस्टर कर किया होगा उस पर आपका एक OTP आएगा। OTP को फिल कीजिए, कैप्चा फिल कीजिए। फिर कैप्चा फिल करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। ये तो था आपके फ़ोन नंबर का वेरिफिकेशन। अब आपके मेल आईडी का वेरिफिकेशन होगा। तो आपके मेल आईडी पर TTD की तरफ से एक ईमेल आया होगा, उस ईमेल पर ओपन कीजिए ईमेल को, वहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन होगा, वहाँ पर क्लिक here पर जाइए और फिर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पर लॉगिन कीजिए जो आपने मेल आईडी पासवर्ड रखा है आपने। फिर इसके बाद कैप्चा, कैप्चा के बाद फिर से कंटिन्यू पर जाइए आप। तो कंटिन्यू पर जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन होंगे। एकोमोडेशन का आपको एक्शन सिलेक्ट करना ऑप्शन। एकोमोडेशन पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एग्रीड करना है। एग्रीड करने के बाद किस डेट में जाना है, तो यहाँ पर तालाकोना या तिरुपति है तो आपको तिरुपति सिलेक्ट करना है यहाँ पे। फिर यहाँ पर आपको डेट देखना है कि किस डेट में जाना है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है, कोटा फुल है, quota not release, not slot available. तो आपको फिर वो मंथ चूज़ करना और डेट चूज़ करना है कि किस डेट को आपको जाना और किस में रूम अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपके आवर्स के कितने घंटे तक आप रुकना चाहते हैं, कितने आपका इन टाइम क्या है। तो यहाँ पर मैंने लगभग 24 घंटे के लिए मैंने अप्लाई किया है। और यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे आपको, Srinivasam, AC room, ordinary room. अगर आप ऑर्डिनरी रूम लेते हैं तो लगभग 200 रुपीज़ पे करना पड़ेगा पर पर्सन के लिए। अगर आप एसी रूम लेते हैं तो 400 रुपीज़, अगर आप डिलक्स रूम लेते हैं तो लगभग 600 रुपीज़ पे करना पड़ेगा आपको। तो एसी रूम नॉर्मल रूम में फ़र्क ज़्यादा कुछ नहीं होता। अगर आपको ऑर्डिनरी रूम है तो उसमें आपको हॉट वाटर नहीं मिलेगा, और एसी रूम है तो आपको उसमें एसी रूम में एसी मिलेगा और आपको हॉट वाटर मिलेगा। डिलक्स में टीवी वगैरह सब चीज़ आपको मिलेगा इसमें। तो मैंने दो बंदे के लिए बुक किया है। और फिर बुक करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, तो कंटिन्यू पर जाइए वहाँ पर। तो कंटिन्यू पर जाने के बाद जैसे दो मेंबर के लिए आपने अप्लाई किया तो दो मेंबर का नाम, उनकी एज और उनका एक आईडी नंबर, जो आपने जो जैसे पैन कार्ड है तो पैन कार्ड का आईडी नंबर, अगर आधार कार्ड है तो आधार कार्ड का आईडी नंबर आपको फिल करके फिर आपको कंटिन्यू करना है। फिर आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, उसे संभाल के रखना है। उसके बाद फिर आपको तिरुपति बालाजी में आना है। सीआरओ ऑफिस के पास है, वहाँ पर एआरपी काउंटर होगा। एआरपी काउंटर में ही आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या जो स्लिप मिलता है वो आप उसे दिखाइए, फिर आपको वहाँ पर room book हो जाएगा। तो अब मैं आपको दिखाने ले जा रहा हूँ कि कैसे आपको किस तरीके का आपको रूम मिलेगा। तो मैंने ऑर्डिनरी बुक किया था तो मुझे मिला 2 बेड 2 रूम, मतलब 2 रूम मिला आपको, 2 रूम में 3 बेड और एक बाथरूम इनबिल्ड था इसमें। तो आप फिर आपको इस तरीके से आपको यहाँ पर रूम मिल जाएगा। और रूम की जो कंडीशन है वो बहुत ही अच्छा, बहुत ही साफ सफाई रहता है। 24 घंटे यहाँ पर साफ सफाई रहता है आपका यहाँ पे। तो अगर आप ऑनलाइन बुक करते हैं तो थोड़े से चार्जेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन अगर आप ऑफलाइन बुक करते हैं तो आपके 50 रुपीज़ में 2 कमरे और एक बाथरूम आपको अटैच मिलेगा, जिसमें और वो ऑर्डिनरी रूम होता है 50 रुपीज़ में। 100 रुपीज़ में क्या रहता है कि आपको हॉट वाटर मिलता है, और इससे ज़्यादा अगर 6000 रुपीज़ में कहूँ तो आपको बिल्कुल सुपर डुपर डिलक्स रूम यहाँ पर आपको मिलेगा, सारा चीज़ व्यवस्था उसमें हर चीज़ का रहेगा। तो आपको मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कोई इंक्वायरी है तो कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं ज़रूर बताऊँगा आपको। और मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and जय बालाजी की।